जय माता रानी की दोस्तों, आपके अपने चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती की कृपा, माता काली की आशीर्वाद कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज की वीडियो में आप सभी भक्तों को मैं बताने वाली हूँ कि रोज करो पूजा पाठ में ये दो काम, जो बोलिएगा वही करेंगी माता काली। एक बोलते ही वो काम होगा जो आप माँ काली से चाहोगे। जी हाँ भक्तों, ये सच है। ये वीडियो सभी काली माँ भक्तों के लिए होने वाली है। अधिकतर करके उन भक्तों को होने वाली है जो ज़्यादा ही माता की पूजा पाठ करते हैं, लेकिन फिर भी उनके कहने से माता कोई काम नहीं करती है। अधिकतर करके उन लोगों के लिए ही यह वीडियो होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी, केवल दो काम बताऊंगी। अगर आपने आज से ही इन्हें करना शुरू कर दिया, खैर आज से नहीं कल से करो, वह भी सही है। अगर आपने इस वीडियो को पूरा देखने के बाद यह काम करना शुरू कर दिया तो आपको हंड्रेड टेन परसेंट की गारंटी दे रही हूँ, जो माता काली से बोलोगे वही काम माता काली करेंगे। एक बुलाने से माता आपके पास दौड़ी दौड़ी आएंगी और जो कार्य के लिए भेजोगे, चाहे वह अच्छा कार्य हो चाहे वो बुरा कार्य हो, कैसा भी कार्य हो, आपका हर कार्य माता काली एक कहने से आपकी आपके करेंगी। तो आपको कैसे कैसे करना है सब कुछ मैं आपको वीडियो में बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी भक्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिएगा, वीडियो like कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटी प्रेस ऑल पर ज़रूर कर लीजिएगा। इससे क्या होगा ना भक्तों कि भक्ति से जुड़ी जो भी वीडियो मैं न्यू वीडियो अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आप भक्तों तक तुरंत पहुंच जाए, वो वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। अब देखिए भक्तों, मैं आपको दो कार्य बता रही हूँ, ठीक है, समझ रहे हैं ना। अब आपको यह दोनों कार्य ज़रूरी ज़रूर करने हैं। अगर आप चाहते हैं कि माता आपके एक कहने से आपका हर हर काम करे तो यह कार्य आपको करना ही पड़ेगा। और क्या-क्या करना है सब कुछ बता रही हूँ। तो पहला कार्य जो आपको करना है वह बता रही हूँ, ध्यान से सुन लो, बारीकी से समझ लो। आपको साबुत साबुत फूल वाली इक्कीस लौंग निकालने हैं, निकाल लेनी है, ठीक है। इक्कीस लौंग निकाल के इक्कीस लौंग में लौंग निकाल करके धरती पर बैठ करके मंत्र बोलना है, ठीक है। इक्कीस लौंग निकाल करके मंत्र क्या है अच्छे से सुन लीजिए। ओम क्रीम कालिका नमः, ओम क्रीम कालिका नमः। यह मंत्र आपको इक्कीस बार ही बोलना है, ठीक है। इक्कीस बार बोल के अब आपको क्या करना है, कम से कम आधा आपको लेना है कंडा। कंडा समझते हैं ना, गोईठा, जो गाय की गोबर की गोईठा बनाई जाती है, उपला, उसको उपला भी बोलते हैं, जिसमें माता को आपको उस उपला को जला करके अग्नि बनाना है, ठीक है। अग्नि बनाने के बाद, जलाने के बाद, उसको जलाना, जलाने के बाद जब अग्नि बन जाता है तो अग्नि पर आपको भोग लगाना है, वही आपको लेना है। अब उस पर आपको मतलब उसे जला लेना है उपले को, ठीक है। जैसे उसमें से धुआं निकलना बंद हो जाएगा, है ना, उपले में से, तो आपको उसे उस पर ले लेना है। जैसे कि आपको कोई घर में तवा हो रोटी बनाने वाला, ठीक है, उस पर उस उपले पर रख लेना है, ठीक है। और रखने के बाद आपको क्या करना है, उस पर आपको थोड़ा सा डालना है सरसों का तेल। जैसे आप उस पर थोड़ा सा सरसों का तेल डालोगे, तीन चार बूंद सरसों का तेल डाल देना, उसके ऊपर आपको यह इक्कीस लौंग डाल देनी है। इक्कीस लौंग डाल दोगे तो एकदम तेज़ी से उसमें से धुआं निकलना शुरू हो जाएगा। अब जैसे उसमें तेज़ी से धुआं निकलना शुरू हो जाए तो आपको क्या करना है, अपने पूरे घर में, अपने पूरे घर में रोज़ इस कार्य को करना है। रोज़ अपने पूरे घर में जितने भी आपके घर के कमरे हैं, सभी कमरों में आपको इसकी धुआं देनी है, ठीक है। मतलब धुनी देनी है माँ को, महाकाली के नाम से आपको इसको, इसकी धुनी देनी है सभी कमरों में, घर की चौखट पर, बाथरूम को छोड़कर, ठीक है। बाथरूम में धुनी नहीं देनी है, बाथरूम के छोड़ करके आप सब जगह पे माता की धुनी देनी है। धुआं को मतलब फैला देना, धुआं दिखाना है। किस लौंग, इक्कीस लौंग की और यह जो मैंने आपको कार्य बताया है, ये केवल माँ के भक्त, सभी भक्तों को करना चाहिए ऐसा, ठीक है। कि जो चाहोगे, फिर जो चाहोगे भक्तों माता काली से, उनके एक कहने से, है ना, आपके एक कहने से माँ काली आपके पास दौड़ी दौड़ी आएंगी, ठीक है।
तो ये काम करें, यह कार्य करेंगे, यह सभी भक्तों को करना चाहिए। माता का लौंग की धुनी बेहद पसंद है, बहुत पसंद करते हैं और माता बहुत प्रसन्न हो जाती हैं। जब कोई भक्त उनको उपले के ऊपर लौंग की धुनी देता है तो आपको इससे बहुत फायदे होते हैं। पहली बात तो आपके घर में स्वयं काली माँ प्रकट होती है और आपके सारे कार्य पूरे करते हैं, सिद्ध करते हैं और माँ काली के ऐसी शक्ति प्राप्त होती है कि जो भी मांगते हो वही मिलता है और जो आप माता से कार्य के लिए कहोगे वो भी माता आपके कहने, करने, आपके कार्य करने लग जाती है। पहला कार्य मैंने आपको बता दिया है, अब आपको करना है दूसरा कार्य। दूसरा कार्य, जब आप सुबह उठते हैं, उठ के आप जब फ्रेश हो जाते हैं, सब कामों से निर्वृत्त होकर आते हैं, नहा धोआ हर काम से, तो आपको डायरेक्ट स्नान मतलब पूजा नहीं करनी है, स्नान करना है और डायरेक्ट अपने घर में स्नान करना है। स्नान करके एक लोटा जल, एक लोटा जल माँ काली के नाम, एक भगवान शिव के नाम का सबसे पहला लोटा जल आपको सूर्यदेव को चढ़ाना है। उसके बाद भोले बाबा को एक लोटा चढ़ाना है, उसके बाद काली माँ को एक लोटा चढ़ाना है। ठीक है, मतलब मैं कहना चाहती हूँ कि पीतल का बाल्टी में एक बाल्टी पानी ले ले और एक एक लोटा माँ काली के नाम से, भोले बाबा के नाम से चढ़ा देना है। ठीक है, सूर्यदेव के नाम से। ठीक है, लोटे कम से कम आपको सूर्यदेव के सामने अपनी छत पर जाके माँ काली के नाम से, भगवान शिव के और सूर्यदेव को, तीनों को एक एक लोटा पानी चढ़ा देना है। अब जैसे ही आप एक एक लोटा पानी चढ़ाएंगे उसके बाद आपको क्या करना है, एक नींबू लेना है। ठीक है, नींबू को आपको पीपल के पेड़ पर जाके रख आना है। बस ये कार्य आपका रहेगा। एक नींबू लेके लेके उसको रोज़ आपको पीपल के पेड़ पर रखना है। उससे क्या होगा कि आपके घर की मान लो कोई नेगेटिव नेगेटिव शक्ति हो या आपके घर के पितृ नाराज़ हो या आपके घर के देवी देवता नाराज़ हो तो उनकी नाराज़गी खत्म होगी और आपके घर में स्वयं देवी देवताओं शक्ति का प्रवेश होगा। ठीक है, आपके घर में जिसके घर में देवी देवता की शक्ति का प्रवेश होता है उसी के कहने से देवी देवता कार्य करते हैं। ज, अब जिसके घर में प्रवेश नहीं होगा तो उसके कार्य कैसे देवी देवता कर लेंगे। तो आपको यह कार्य रोज करना है। जो दो काम बताए हैं, पहला मैंने बताया कि एक तो जो आपको घर पर करना है और दूसरा आपको घर पर करना है और एक आपको नींबू पीपल के पेड़ के पास रखना है, रख करके आना है रोज़।
ठीक है। अब मान लीजिए आप पीपल के पेड़ पर नींबू रख के आएंगे तो यह कार्य आपको सुबह ही करना है। जैसे सुबह आप पूजा पाठ करेंगे ना अपने घर में, तभी ही पूजा करने के बाद एक नींबू लेंगे, माँ काली का नाम लेके और भगवान शिव का नाम लेके इसे पीपल के पेड़ पर रख के आना है। इसको इसको करने के बाद आपको पूजा करनी है। नींबू रख के आने के बाद पूजा करनी है अपने घर में। जब जल चढ़ाएंगे, पहले ये पीपल के पेड़ पर रख के आएंगे, फिर उसके बाद अपने घर के माता की जोत जलाएंगे, ठीक है, दिया जलाएंगे। तो यह दो कार्य थे जो मैंने आपको बताए। और लेकिन याद रखिएगा, मैंने यह वीडियो उन भक्तों के लिए बनाई है, बनाई हूँ जिन भक्तों के कार्य नहीं होते हैं। देवी देवता को बोलते हैं कि देवी देवता से कार्य कराना है चाहते हैं, लेकिन फिर भी उनके कार्य नहीं होते हैं। तो यह मैंने आपको जो कार्य बताया है बहुत आसान है और बहुत पावरफुल है, आप कर सकते हैं, आप करके देखो। और मैं आपको कितने दिन कहूँगी, मैं यह कहूँगी कि कम से कम आप इसे छः से सात दिन लगातार कर लेना, ठीक है। फिर उसके बाद आप अपनी आँखों से स्वयं खुद चमत्कार देखिएगा अपने घर के मंदिर में। कितने लोग तो सावा महीना तक किए हैं ये कार्य को, ठीक है। तो आप लोग कम से कम छः से सात दिन तक करें। माता से बोलना, फिर उसके बाद से माता से बोलना, हे माता काली, मुझे इस व्यक्ति ने बहुत ज़्यादा दुखी परेशान कर दिया है, ठीक है। रखाइया मेरा शत्रु है, दुश्मन है, मेरे घर में बुरी शक्ति छुड़वा रहा है, मेरे घर का बुरा चाहता है, हे माता काली, तो इसका सर्वनाश अंत कर, ठीक है। बस इतना बोलना है और आपको कुछ भी नहीं करना है। माता को भेंट चढ़ाना है, माता को भोग चढ़ाना है और ना ही माता को कुछ चढ़ाना है, मतलब माता को कुछ नहीं चढ़ाना है। बस इस इस तरह जो कार्य मैंने बताया वो दो कार्य करना है, ठीक है। माता को ना भेंट चढ़ाना है, ना माता को भोग चढ़ाना है, बस यह दो कार्य कर दे। आपको सीधा अपने घर के मंदिर में बोल देना है, ये बात बोल देना। अब मान लीजिए आपका शत्रु कितना भी शक्तिशाली हो, दुश्मन हो, कोई भी हो, चाहे उसके पीछे कितने भी बड़े भक्तों के हाथ हो, तांत्रिक का हाथ हो, लेकिन जब माँ काली उसका सर्वनाश अंत करेगी तो उसे कोई नहीं बचा पाएगा, कोई नहीं आएगा उसकी रक्षा करने के लिए। तो जैसा मैंने कहा है कि इस आप इस कार्य को इस्तेमाल करें तो सही कार्यों में करें, गलत में ना, ठीक है।
अब देखिए, बोलते हैं ना कि माता काली आपके सारे काम करेंगे। अब लोग क्या करेंगे, इसका गलत गलत फ़ायदा भी उठाएंगे। जैसे कि किसी का बुरा करना, किसी का वश में करना, किसी लड़की से प्यार करते हैं उस लड़की को अपनी तरफ खींचना, तो यह कार्य आप ना करें। मतलब अगर ये शक्ति मिलती है तो आप अच्छे कार्यों के लिए करें, ठीक है। अगर आपका दुश्मन है तो ऐसा नहीं है कि एक होता है ना कि दुश्मनी बहुत बुरा इंसान है, तब उसके लिए आप काली माँ को बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आज आप मतलब गलत कार्य के लिए माता माता काली को कह रहे हैं तो कल आपको भी भुगतना होगा, ठीक है। माता काली बहुत दिन तक फिर आपका साथ नहीं देंगी। तो इस कार्य से बहुत ज़्यादा शक्ति प्राप्त होती है, जिस शक्ति की वजह से बोलते हैं ना माता काली सारे काम करती हैं, तो वो शक्ति का गलत उपयोग ना करें, ठीक है। बहुत पापी इंसान होगा तभी आप उस इस शक्ति को उस पापी इंसान पर छोड़िएगा, नहीं तो ऐसे नहीं। तो मैंने आपको एक एक करके सब कुछ समझा दिया है। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव। माता काली बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करे, आप हमेशा खुश रहे भक्तों।